हफ्ते में एक बार बैंगन की सब्ज़ी तो बना ही लेते होंगे। आज मैं आपके लिए जो तरीका लेकर आई हूँ ना, एकदम नया और यूनिक सा, जिसको देखने के बाद आप इस रेसिपी को हफ्ते में चार बार बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि एकदम नए मसालों से एक नए टेस्ट के साथ ये रेसिपी बनकर तैयार होती है और खाने के बाद तो आप उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। पूरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना।
Hello everyone, welcome back to my channel creative class Sarika और मैं हूं सारिका। तो चलिए मिलके बनाते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को।
तो ये बैंगन की रेसिपी बनाने के लिए मैंने छोटे वाले बैंगन का यूज़ किया है। आप चाहें तो इससे भी छोटे जो बैंगन आते हैं ना, वो भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब बैंगन का चुनाव आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो ले सकते हैं। तो ये लगभग आधा किलो के आसपास लिया है मैंने, अच्छी तरीके से इनको वॉश कर लिया है। अब इनके जो डंठल है, आप चाहे तो इनको हटा भी सकते हैं या फिर इस तरीके से मेरी तरह बना भी सकते हैं। तो क्या करना है, इनके जो डंठल के जो किनारे के हिस्से होते हैं ना, उनको हम इस तरीके से काट करके हटा देंगे। इनका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। ये देखिए। और अब क्या करेंगे, इनको हम चार टुकड़ों में इस तरीके से काटेंगे। बस हल्का सा कट लगाना है ताकि जो हिस्से हैं वो जुड़े रहें, टूटे नहीं। तो हम क्या करेंगे, जो पहला कट लगाएंगे वो बैंगन के एकदम जो डंठल है ना वहाँ तक लगाएंगे और दूसरा कट बीच से ही लगाएंगे, ताकि ऐसा करने से जो बैंगन है कुक होने के बाद टूटते नहीं है, सब्ज़ी में ही इसी तरीके से गोल गोल बने रहते हैं। तो आपको जैसे चाहिए आप इनको काट सकते हैं। यहाँ चार टुकड़ों में मैंने इस तरीके से कट लगा दिया है। ऐसा करने से मसाले भी इसके अंदर तक जाते हैं और बैंगन अंदर से भी बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो चलिए सारे बैंगनों को हम इसी तरीके से काट करके तैयार कर लिए हैं। अब चलिए बनाते हैं एकदम स्पेशल और नया सा मसाला जो इस रेसिपी में जान डाल देगा। उसके लिए लिया है मैंने एक मिक्सी का जार और इसमें डालेंगे आधा टेबलस्पून भर के सरसों के दाने। ज़रूर से डालिएगा, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। अब जितना मैंने सरसों के दाने लिए हैं उतना ही हमें डालना है सौंफ, तो ये भी मैंने हाफ टेबलस्पून लिया है। दो या तीन लहसुन की कलियां डालेंगे और एक इंच अदरक। आप चाहें तो लहसुन और अदरक का पेस्ट अलग से भी मिला सकते हैं। मसालों में मैं सिर्फ और सिर्फ ज़ीरा पाउडर डालूंगी, एक बड़ा चम्मच। आप चाहें तो साबुत जीरा डाल सकते हैं। आधी टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप चाहें तो हरी मिर्च भी ले सकते हैं, लेकिन लाल मिर्च डालने से ना जो पेस्ट बनेगा वो रेड कलर का बनेगा और हरी मिर्च डालेंगे तो वो ग्रीन हो जाएगा। तो अपने हिसाब से चॉइस आप ले सकते हैं। अब यहाँ पर लिया है मैंने बेसन और ये कच्चा बेसन है, दो टेबलस्पून लिया है मैंने। भूनना नहीं है बेसन को, कच्चा ही यूज़ करना है, जिससे काफ़ी अच्छी बाइंडिंग आती है और स्टफिंग जो है वो बढ़िया से बैंगनों में चिपक जाते हैं। चलिए बिना पानी डाले अब हम इसको पीस लेंगे मिक्सी को रोक रोक के पल्स मोड पे। तो ये देखिए पेस्ट हमारा अच्छी तरीके से तैयार है। मैंने इसमें एक बूंद भी पानी नहीं डाला है, बस इसी तरीके से इनको पीस लेना है। लहसुन अदरक की वजह से ये इस तरीके से हो जाते हैं थोड़े से चिपचिपे। तो इसी तरीके का टेक्सचर हमें चाहिए। चलिए ये पूरा मिक्सचर हम निकालेंगे एक प्लेट में। ये देखिए मसाले बहुत ही खुशबूदार बने हैं। आप जब इनको बनाएंगे ना तो आपको पता चलेगा पूरा घर महक उठेगा। अब इसमें डालेंगे एक टीस्पून सरसों का तेल और थोड़ी सी स्वाद के हिसाब से नमक। और चलिए अब इन पूरे मसाले को अच्छी तरीके से तेल और नमक के साथ मिक्स कर लेंगे। तो हाथों की मदद से इनको इस तरीके से मिलाएं। देखिए कुछ इस तरीके का टेक्सचर है।
ये देखिए, आप इनमें थोड़ा सा चटपटा टेस्ट देने के लिए चाहें तो इमली या फिर अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं खटाई के लिए, लेकिन अमचूर पाउडर हम इसमें अभी ऐड नहीं करेंगे, बाद में ऐड करने वाले हैं। तो बैंगनों में भरने के लिए बढ़िया सा चटपटा सा मसाला हमारा तैयार हो गया है। अब हमने जो बैंगन में कट लगाए थे ना, उनमें अच्छी तरीके से बढ़िया से ये मसाला ढेर सारा भरना है, बिल्कुल कंजूसी नहीं करना है, अच्छी तरीके से इनको भरना है। और ये देखिए, आपको लग रहा है कि ज़्यादा मसाला हो रहा है तो अब हम क्या करेंगे, बैंगनों को हल्का सा दबाएंगे, जिससे कि जो एक्स्ट्रा मसाला होगा वो बाहर आ जाएगा। फिर हम इनको निकाल लेंगे और इसी तरीके से सारे बैंगन भर के रेडी करेंगे। है ना, बहुत ही आसान, और मसाले की वजह से बैंगन बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। आप एक बार ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करना। तो देखिए, हमने इनको अच्छी तरीके से स्टफ़ कर लिया है। अब बारी आती है इनको कुकिंग करने की, तो चलिए इनको बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई गर्म होने रख दी है और इसमें डालेंगे एक से डेढ़ टेबलस्पून के आसपास सरसों का तेल। आप यहाँ पर कोई से भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमने पेस्ट में सरसों का यूज़ किया है तो ज़रूरी नहीं कि आप इसको सरसों के तेल में ही बनाएं, लेकिन हम आज इसको सरसों के तेल में ही बनाने वाले हैं। तेल जैसे ही गर्म होता है, हम एक एक करके ये बैंगन इसमें डाल देंगे और बिना ढक्कन लगाए इनको लगातार थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते रहेंगे और चारों तरफ से बढ़िया से क्रिस्प करना है और गोल्डन करना है। और बैंगन को हमें लगभग सत्तर परसेंट तक पकाना है, इसलिए फ्लेम को लो मीडियम रख लीजिए और बैंगन को अच्छी तरीके से धीरे धीरे चलाते रहिए और चारों तरफ से सेक लीजिए ताकि ये जल्दी ही कुक हो जाए। तो बैंगन जल्दी ही कुक हो जाते हैं, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगता इनको पकाने में। देख सकते हैं ये चारों तरफ से गोल्डन होने लगे हैं, क्रिस्प हो गए हैं और अच्छी तरीके से पकने भी लगे हैं। पूरी तरीके से ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना है, ध्यान रहे। और ये देख सकते हैं बैंगन अच्छी तरीके से कुक हो गए हैं लगभग सेवेंटी परसेंट तक। तो अब क्या करेंगे, हम ये सारे बैंगनों को निकाल देंगे। आप देख सकते हैं जो हमने स्टफिंग बनाई थी वो बिल्कुल भी निकल नहीं रही, क्योंकि हमने इसमें बेसन का इस्तेमाल किया था ना, उससे ये बहुत ही बढ़िया से चिपक जाते हैं। अभी इनको रखते हैं साइड में और जो कढ़ाई में तेल बचा है इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून कुकिंग ऑयल फिर से। आप चाहें तो इतने से तेल में भी बना सकते हैं। तो जैसे ही तेल गर्म हो रहा है हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा, इसके साथ ही एक तेज़ पत्ता तोड़कर डाल देंगे और इन दोनों चीज़ों को हल्का सा भून लेंगे तेल में। जैसे ही सिक जाते हैं अब डाल देंगे इसमें प्याज। तो मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था, बारीक बारीक काट करके प्याज को डालेंगे और अच्छे तरीके से ट्रांसलूसेंट होने तक भून लेंगे ताकि बढ़िया से जो प्याज है वो सॉफ्ट हो जाए। और प्याज को हमें लो मीडियम फ्लेम पे ही भूनना है। प्याज जैसे सॉफ्ट होते हैं अब हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक। तो यहाँ पर मैंने कूट करके लहसुन अदरक को रखा था। फ्रीजर में हमेशा मैं इसको स्टोर करके रखती हूँ। जब भी आपको इसे डालना हो आप इसको आसानी से फ्रीजर से निकालें और डाल सकते हैं। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए कैसे इसको स्टोर करना है तो मुझे कमेंट में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपके पास जब मैं वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आ जाए। प्याज और सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। देखिए जितने अच्छे से आप इनको भुनेंगे ना उतना ही सब्ज़ी में बेस्ट वाला टेस्ट आएगा। तो देखिए अच्छे तरीके से ये सिक गए हैं, एकदम गोल्डन हो गए हैं। अदरक, प्याज, लहसुन बढ़िया से सिक गए हैं। तो अब इसमें डालेंगे हम थोड़े से मसाले, जिसमें मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून भर के ज़ीरा पाउडर, थोड़ी सी डाल देंगे इसमें चाट मसाला या फिर अमचूर पाउडर। तो ये मैंने आधी छोटी चम्मच ली है एकदम चटपटा सा टेस्ट देने के लिए। आधे टीस्पून डाल देंगे इसमें काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, अगर आपके पास ना हो तो इसे हटा सकते हैं। थोड़ी सी हल्दी ली है मैंने आधी छोटी चम्मच। और अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ स्पेशल सा टेस्ट देने के लिए मल्टीपर्पज़ मसाला। इसकी रेसिपी के लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। तुरंत ही मैंने कुछ ही दिन पहले ये वीडियो अपलोड की है। बहुत ही गजब का टेस्ट आता है और इसको डालने के बाद ना तो आपको गरम मसाला डालना है, ना धनिया पाउडर, ना ही किचन किंग मसाला। सारे मसालों में ये एक ही ऐसा मसाला है जो आप किसी भी चीज़ में डालकर इसका स्वाद दुगना कर सकते हैं। मसालों को डालने के बाद थोड़ा सा पानी डाल दिया है मैंने ताकि अच्छी तरीके से सिक जाए और जले नहीं। बढ़िया से मिला लिया है मैंने और बहुत ही गजब की खुशबू आ रही है इसमें से। तो जैसे ही मसाले सिक जाते हैं अब डालेंगे इसमें टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को पेस्ट बना लिया था। थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि जो टमाटर का पेस्ट है वो वेस्ट ना हो। और अब चलिए इन सारे मसालों के साथ अच्छी तरीके से टमाटर को मिलाएंगे और थोड़ा सा स्वाद के हिसाब से नमक भी ऐड कर लेते हैं। अब इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटरों को हमें तब तक पकाना है जब तक कि तेल रिलीज ना करने लगे और टमाटर अच्छी तरीके से पक ना जाए। अब यहाँ पर एकदम बढ़िया सी खुशबू देने के लिए हम यहाँ पर डाल रहे हैं धनिए के पत्ते। आप चाहें तो यहाँ पर पालक या मेथी के पत्तों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये आधा कप के आसपास धनिए के पत्ते बारीक काट कर लिए हैं। अच्छी तरीके से इनको भी मिलाएंगे और अब ढक देते हैं, बढ़िया से टमाटरों को पकने देंगे। लगभग तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पे हमने इनको पका लिया है और ये देखें, वाओ, इतनी गज़ब की खुशबू आ रही है इसमें से और कलर देखिए कितना ज़्यादा औसम लग रहा है। ये बढ़िया से कुक हो चुके हैं सारी चीज़ें मसालों के साथ में, एकदम बढ़िया औसम से ग्रेवी हो गई है। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ी सी दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम यहाँ पर दही नहीं डालेंगे इस रेसिपी में। और अब डाल देंगे आधा कप पानी। ज़्यादा पानी भी नहीं डालना है क्योंकि हम इस रेसिपी में जो ग्रेवी बनाने वाले हैं थोड़ी सी गाढ़ी रखनी है, पतली ग्रेवी नहीं रखनी है। और साथ ही साथ हमने जो बैंगनों को सेवेंटी परसेंट तक कुक किया था वो भी हम इसमें डाल देंगे। अच्छे तरीके से मिलाएंगे ताकि जो मसाले हैं वो बैंगनों के ऊपर अच्छी तरीके से लग जाएं और अंदर तक जो ग्रेवी है वो जाए और बैंगन अंदर से भी बहुत ही स्वादिष्ट हो जाएं। और बस ढक्कन लगाने से पहले तीन हरी मिर्च डालेंगे बीच से कटी हुई और अब इनको ढककर पाँच से छः minute low to medium flame पे पका लेंगे। और ये लीजिए, लग रही है ना एकदम शानदार, बहुत ही गज़ब की खुशबू के साथ एकदम टेस्टी सी हमारी ये बैंगन की सब्ज़ी तैयार है। आप इसको एक बार ज़रूर बनाइएगा, जो भी खाएगा ना वाह वाह करता रह जाएगा और उंगलियां चाटते रह जाएगा। बहुत ही शानदार बनी है। थोड़े से धनिए के पत्ते डालेंगे और चलिए अब गैस का फ्लेम बंद करते हैं और थोड़ी देर के बाद हम इनको सर्व करेंगे। तो लीजिए, बैंगन की बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपी हमारी बनकर तैयार है नए मसालों के साथ में। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपने अभी तक नहीं खाया है ना तो जैसे ही बनाएंगे ना मुझे याद करने वाले हैं। कैसी लगी ज़रूर से लिख के बताइएगा और इस रेसिपी में सबसे बेस्ट पार्ट क्या लगा वो भी लिख के बताइएगा। बैंगनों की और भी नई नई रेसिपीज़ के लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। और ये सब्ज़ी आप रोटी, पराठे, चावल किसी भी चीज़ के साथ इंजॉय करेंगे ना तो बहुत मज़ा आएगा। चलिए इस रेसिपी को बनाइए, सबके साथ शेयर कीजिए और सबको खिलाइए। कल आपसे फिर मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.